दोस्तों ब्लडी संडे में मैं जैसुगलाप का स्वागत करता हूँ एक नई हिला के रख देने वाली कहानी के साथ बात बहुत ही पुरानी है ओ समय ग्रामीर लोग अधिकतर एक जगा से दूसरी जगा जाने के लिए बैल गारी यादी का उप्योग करते थे कोई भी सुग तेवहार हो या कोई प्रियोजन बड़ा से बड़ा मेला जगा जगा लगता था और मेला जाने के लिए लोग लगबग दस पंदरा दिन पहले से ही तैयारी शुरू कर देते थे कुछ लोग पैदल ही गोल बना कर रात को खापी कर निकल जाते थे और सुबा होते होते मेले की जगा पर पहुँच जाते थे कुछ लोग बैल गारी आदी नांग कर निकल जाते थे ये लोग मेला करने कभी कभी पैदल ही दस बारा कोस तक चले जाते थे और उदर से कुदाल हसुआ हथ था पानी कुछ हिलने का साधन कूली खेतों में सिचाइक काम आने वाला बरतन जिसमें रसी बांद कर कुए में तालाबादी से पानी निकाला जाता है आदि खेती किसानी के साथ पहुंसर लोड़ा आदी भी खरीदे थी साथी उसाइनी के साथी पास की बनी अन्य चीजे हर परिवार अपने परिवार के छोटे बच्चों के लिए लगड़ी के बने खिलोने और तिपहिया गारी भी खरीदना नहीं बूलता था ऐसा नहीं है कि मेले आज नहीं लगते पर आज के मेले पर आधुनित्ता पूरी तरह से हावी हो गई है और साथी पारंपरिता से बहुत ही दूर हो गए है पर उस समय के मेलों की अपनी खासियत होती लोग कुछ विसेश चीजों को खरीदने के लिए किसी विसेश जगा पर लगने वाले मेले का इंतजार करते भूत की पूरी कहानी सुरू करने से पहले मुझे एक छोटा सा भूत ही रोचक किस्सा याद आ रहा है और उसे यहां सुनाना जरूरी समस्ते एक बार मेरे गाउं के कुछ लोग रात को खावी का लाठी गमचा सतुआ आज बंद कर मेला करने निकल गए उन्हें लगबख साथ आठ कोज दूर जाना था रात का समय और आकास से चांदनी चका चौन कुछ खेत सरसों के पीले फूल से लदे थे और प्रकत की सोबा में चार चांद लगा रहे थे मेरे गाउं के लोग तेजी से खुरूरिया रास्ते मेडों आज से होकर तेजी से गाते हुए बती आते हुए बड़े चले जा रहे थे रास्ते में एक गड़ाई पड़ी वे लोग गड़ाई पार की पर क्या देखते हैं कि घूम फिर कर फिर से गड़ाई पर आ जाते हैं जब दो तीन बार उनके साथ यही गटना गटी तो उन लोगों को आभास हुआ कि उन्हें बुलावना भूत ही बुलवा रहा है दर असल बुलावना भूत के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह लोगों को नुकसान तो नहीं पहुचाते हैं पर उन्हें बडास्ता बटका कर परिसान करते हैं फिर कहा था तभी उस गोल के एक बुजरू ने अपनी चुनोटी निकाली सूर्ती बनाया और जय बुलवना बाबा कहकर थोड़ी सी सूर्ती चोहीं चड़ा दी और हनुमान जी का नाम लेकर फिर से आगे बढ़ गए खैर इस बार वे बुलवना भूत से तो बच गए खैर मेला जाने वाले इस गोल की समस्या कम होने का नाम नहीं ले रही थी मेला के रास्ते में एक नदी पढ़ती थी और इन दिनों इसमें जांगबरी पानी हुआ करता था और आसानी से कोई भी गवाई वेक्ती इसे पार कर सकता था पर उस दिन जब ये लोग नदी की किनारे पहुचे तो पाठ लगबग एक मील तक चौड़ा लग रहा था और उस चांदनी रात में पानी लहरा आ रहा था इन लोगों को कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था और पास में ही कोई माला या नाव ही नजर नहीं आ रहे थी ये लोग नदी से दस मीटर पहले ही रुक कर सुबा होने के इंतजार में वहीं बैठे बैठे उंगने लगे खैर सुबा हुई तो इन लोगों को पता चला कि नदी तो अभी सौ मीटर लगबग दूर है और वैसी ही बतली बतली दिखाई दे रही है दरवसल नदी के किनारों के खेतों पे सर्सों के पूरी तरह से फूल कर पस्री हुई थी और हवा के बहने पर सर्सों के पीले फूल लहराते थी तो इन्हें नदी का पानी आबास होता था पर यहां भी किसी दूसरे बुलावना भूत ने इनके साथ मजा करके इन्हें बुलवा दिया था अब इस गोल का हर वेक्ती सोच रहा था कि अगर रात को ही थोड़ी हिम्मत करके हम लोग आके बढ़ गए होते पत तो पता तो चल जाता कि नदी का पाठ नबढ़ कर यह सरसों के खेत है खैर उस समय भूलोना भूत ऐसी हर्गते करके लोगों को परेशान ही करते रहते थी यहां कोई नई बात नहीं थी खैर सुबह यह लोग फिर से तेजी के साथ चलना शुरू की और दो बार तक एक बड़े बगीचे में बहुंगे उस बगीचे में लगबख एक कोस्त पर एक दूसरा बगीचा भारी था जिसमें मेला लगता था पर जियों ही वे लोग इस बगीचे में प्रवेश करना सुरू की इन्हें बहुत ताच्जब हुआ क्योंकि इस बगीचे में भी दुकाने सजना शुरू हो गई थी फिर लोगों को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करें खैर इन्हों ने एक दुकांदार से प्मूच हिलिया कि क्या इस साल मेला इसी बगीचे में लगने वाला है तो उस दुकानदार ने हामे सर हिला कर फिर अपने काम में लग गया खैर इस बगीचे में एक छोटा कुआ था और पासी देवी का एक छोटा थान था यह बगीचा बहुत बड़ा था और लगवख दो तीन कोस्त का एरिया में फैला हुआ था दिन में भी अंधेरा का पूरा-पूरा सामराज लग रहा था इन लोगों ने कुमे पर पहुँच कर दातूनाद किया और आटा आधिसान कर वहीं लिट्टी बनाए और खाकर आराम करने लगए दरसल दुकाने सज रही थी और मेला साम को गुलजार हो जाता था हर दुकानों पर चिराग जलूटते थे और कुछ पेड़ों पर लुकारे मसालवी जलूटती थी साम को जब ये मेरे गाओं के लोग मेला करने निकले तो उन्हें अजीब लग रहा था क्योंकि उन्हें उस मेले में अपने गाओं जवार का कोई विक्ती नहीं दिख रहा था उन्हें ताच्चु बो रहा था क्योंकि मेरे गाओं का भी कम से कम दो तीन गोल और पास के गाओं के अनेकों गोल मेला में आय थे कोई गोल गाउं से पहले चला था तो कोई बात में पर कोई पहचान का विक्ती दिखाई नहीं दे रहा था दुगांदार भी अजीब लग रहे थे और उनकी हरकते भी अजीब थी हमारे गाउं के लोगों में एक बुजुर्ग यादो दी थे अब उन्हें को समझ में आने लगाता है उन्होंने गाउं के सबी लोगों को एक साथ रहने की हिदायत देते हुए कहा कि दीरे दीरे डेरा कीवड बढ़ो हम लोग भूतों के चंगुज में फस गए है या अपना मेला नहीं या भूतों का मेला है और यहां अगर हम लोग समझदारी से काम नहीं लगे तो हम लोगों की जान को भी खत्रा हो सकता है पता नहीं जब ये लोग उस कुए की ओर बढ़ने लगे तो दुगांदार भी एक एक करके धीरे धीरे इनके पीछे होने लगे अपने उनके हाव भाव के साथ थी उनका आकार प्रकार भी बदलने लगा था अब अपने रूप में आना सुरू हो गए थे और डरावनी हरकते भी करना सुरू कर दिये थे फिर मेरे गाव के उस बज़ुर्ग ने लोगों से कहा कि बिना पीछे देखे बिना डरे कुए की और बढ़े और वह जो देवी का थान है वहाँ पहुचकर देवी मा की गुरार करने खैर अब भूत भी रणावनी हरकते करने लगे थे पेड़ों की डालिया थोड़ना भी सुरू कर दिये थे और अजीबों गरीब हरकते भी और मेरे गाउं के लोग बिना डरे तेजी से कुए की और बढ़ चले और कुए पर महुचते ही बने देवी के थान के पास चप्पलादी निकाल कर देवी को गुराने लगे उस बगीचे में एक अजीब सी भयावा इस्तित पैदा हो गई थी अधेरा पूरी तरह से चा गया था और पेड़ों की डालिया तेजी से आपस में ठक्रा रही थी मेरे गाउं के लोग अब हाथ जोड़ कर उस देवी के थान पर जुक गये थे सबकी आखे बन थी एक आएक एक तेजी से आंधी उठी ऐसा लगा कि पूरे बगीचे में भूचा ला गया है कुछ पेड़ों की डालिया तेजी से आवाज करते हुए तूट कर गिर गए और देखते ही देखते मेरे गाउं के लोगों के कान में किसी महिला की सुमदूर आवाज गुणजाय मान हुई उठो यहाँ पड़े पड़े क्या कर रहे हैं महिला तो उस बगीचे में लगा है मैं भी उसी बगीचे में चली गई थी इसके बाद मेरे गाउं के लोगों ने जान में जान आई आप गीचे में सांती पस्री हुई थी उन्हें कोई नहीं दिखाई दे रहा था फिर एक अदबुत रोशनी पकट हुई रोशनी के पकट होते ही मेरे गाउं के बज़ुर ने का अपना अपना सामान समीटे और बिना देर किये इस रोशनी के पीछे पीछे निकल पड़ो फिर मेरे गाउं के लोगों ने अपना सामान समेटा और रोशनी के पीछे पीछे हो लिए जब वे लोग मेले वाले बगीचे में पहुँझे तो वा रोशनी गायब हो गई मेरे गाउं के रमेसर बाबा मिल गए फिर रमेसर बाबा मेरे गाउं के इस गोल को लेकर डेरा पर गए जहां मेरे गाउं के अन्य गोल भी आकर ठहरे हुए थे फिर अपना सामान वहां रखकर ये लोग मेला करने लिख ले दरसल डेरा बनाने से अफायदा होता था ग्यार वेक्ति की एक दो घंटे इस डेरा पर रहने की जिम्मेदारी होती थे और लोग अपना सामान ददा खरीदा हुआ सामान भी यही लाकर रखकर फिर मेले में चले जाते थे और अगर किसी को खाना पीना भी होता था सुबा मेरे गाओं के उस बजूर उन्हें गाओंवालों के साथ मेला के आयोजगों के बास पहुचे और उन्हें रात की घटना बताएगा मेला के आयोजगों ने कहा कि हम लोग मेला का आयोजगों इसी इसे तो उस बगीचे में नहीं करते क्योंकि उस बगीचे में बहुत सारे भूतों का डेरा है दिन में भी उस बगीचे में अकेले कोई जाना नहीं चाहता है इस बगीचे के भूत काफी लोगों को परेसान किये फिर मेरे गाउं के उस बुजूर ने कहा कि हमें भूतों से ड़ने की क्या जरूरत है उस बगीचे में एक देवी मा का थान है वहाँ भी है आप लोग क्योंकि उस देवी थान पर बुजा आदि कायोजन करके मेला कायोजन वही करते हैं मा सब की रच्छा करेगी और मूतों को भी वहाँ से 921 बोना पड़ेगा मेला आयोजपू को यह बाद बहुत ही जच गई और उन लोगों ने सोचा कि जो मा उस बगीचे में इस बगीचे में मेला का आनंद उठाने आती है तो क्यों नहीं मेले कायोजन उसी बगीचे में किया जाए तभी से इसी बगीचे में मेला लगना शुरू हो गया है सब पर मा की क्रपा है मा के थान पर एक छोटा मंदिर भी बन गया है मेले के दोरान पूरा बगीचा मा में हो जाता है अगर बत्तियों और कपूरों के जल्ले से पूरे पगीचे का माहौद देवी में हो जाता है लोग मेला भी करते हैं और मा के दरसर भी दोस्तों आप देख रहे हैं थे बलडी से जैस उकला के साथ अगर आप कोई वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए आगे आने वाली वीडियो को लेखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब देए मैं मिलता हूँ एक नई कहानी के साथ एक हिला के रख देने वाली कहानी के साथ तब तक के लिए नमस्कार